तो ये 84 आसन, जो कि बुनियादी योगासन है, ये 84 तरीके हैं शरीर को एक मार्क बनाने के. असल में हर किसी को सारे 84 आसन करने की ज़रूरत नहीं है, केवल एक ही आसन काफी है. आम तोर पर हट योगी, हट योग को अपनी मुक्ती का मार्क बनाने वाले, समर्पित हट योगी सिर्फ एक आसन का अभ्यास करते हैं. बस एक आसन. एक सोचने वाले दिमाग के लिए ये समझना मुश्किल है कि कोई इनसान अपना सारा जीवन एक खास तरीके से बैठने की कोशिश में क्यों बिताएगा. लेकिन अगर आप ठीक से बैठना सीख लेते हैं, अपने शरीर को बस ठीक तरह से रखना सीख लेते हैं, तो इस ब्रहमान में हर वो चीज़ जिसे जानने की ज़रूरत है, आप उसे जान सकते हैं. इसे आसन सिध्धी कहते हैं अगर आप किसी आसन में स्थिर होकर आराम से बैठ सकते हैं धाई घंटे तक तब हम कहते हैं कि आपने आसन सिध्धी प्राप्त कर लिये यानि आपे खास आसन में पूरी तरह आराम से और सहज हैं यही आसन सिध्धी है अगर आप इसे हासिल कर लेते हैं तो आपको जो भी जानने की जरूरत है आप उससे अपने भीतर से जान सकते हैं ऐसा कैसे हो सकता है? केवल बैकने से आप कैसे हर चीज जान सकते हैं जो जानी जा सकती है अगर आपके पास घर में टीवी है, टीवी बस एक डब्बा है जिसमें थोड़ी इलेक्ट्रोनिक्स होती है लेकिन ये अपने आप में एक पूरी दुनिया बन जाता है पूरी दुनिया इस जगा पर या इस डब्बे में आ सकती है जिसे हम टेलिविजन कहते हैं क्योंकि इसमें रिसीविंग का एक तरीका है, अगर आप एंटेना सही तरह से सेट कर दें, अगर इसे ठीक से अज़ेस्ट कर दें, तो पूरी दुनिया आ जाती है आपके घर में या इस डब्बे में अगर ठीक से सेट नहीं है, तो टीवी वही है, इसमें सब कुछ है, पर वो कुछ नहीं कर सकता एक इनसान भी ऐसा ही होता है, एक इनसान अभी जो है, वो वैसा इसी आधार पर बनता है, कि उसने क्या जाना या अनुभव किया है किसी इनसान ने क्या जाना या अनुभव किया है, सिर्फ उसकी वजह से वो वैसा बन जाता है, जैसा वो है आप अभी जो हैं, वो अभी तक क्या अपने जीवन के अनुभव और बोद के कारण ही है आगे भी आप उसी के मताबिक बनेंगे, जो आप भविश्व में अनुभव करेंगे आप जो भी जानते या अनुभव करते हैं, वही आपको वैसा बनाता है, जैसे आप आज है तो योग की पूरी प्रणाली सिर्फ अनुभव या बोध को बढ़ाने में दिल्चस्पी रखती है तो अगर आप सही तरीके से आसन में बैठते हैं, अगर आपका अलाइनमेंट सही है और अगर ये किसी तरीके से ब्रहमांडी जामिती से मिलता है, चौरासी अलाइनमेंट सही है अगर कोई व्यक्ती इन चौरासी आसनों का अभ्यास करता है, या सिर्फ एक आसन में महारत हासिल कर लेता है और उसके माध्यम से बाकी तिरासी तक पहुँचता है तब वो अब तक स्रिष्टी में हुई हर चीज को जान सकता है, क्योंकि उस सबकी यादाश्ट आपके शरीर के भीतर मौजूद है हम कह सकते हैं कि एक कोड के रूप में इसे जगाया और सक्रिय किया जा सकता है अगर ये आपसे बाहर के दूसरे आयाम को स्पर्श करती है तो तो आसन शक्तिशाली साधन है, योग आसन जुडने के शक्तिशाली साधन है मैं नहीं चाहता कि आप योग के अर्थ को भूलें योग का मतलब है जुडना, जुडने का मतलब है कि दो एक हो गए हैं दो का मतलब इस अस्तित्व में सिर्फ दो ही चीज़े हैं, आप और बाकी का अस्तित्व बाकी की चीज़ों को आप पहचान सकते हैं ये वो या वो के रूप में लेकिन असल में सिर्फ दो ही है, आप और बाकी का स्थिर्थ्ट्व क्योंकि आपके भीतर अनुभव के सिर्फ दो ही आयाम है आप नहीं जानते कि इस ब्रह्मान में उपर और नीचे क्या है आप नहीं जानते कि आगे और पीछे क्या है, आप कुछ नहीं जानते ये सब हमने अपनी सुविधा के लिए बना लिया है अनुभव के आधार पर वास्तविक्ता सिर्फ इतनी है कि किसी चीज को बाहर कहते हैं और किसी चीज को भीतर कहते हैं तो अनुभव के ये दो आयाम हैं, भीतरी और बाहरी. तो योग का मतलब है इन दोनों को मिलाकर एक कर देना, बाहरी और भीतरी, आप और बाकी सब, आप और कोई और, जब आप और कोई और नहीं होता, तब सिर्फ आप और आप होते हैं, तब वो योग है. तो आसन इस तक पहुँचने का शारेरिक जरिया है, ये एक शारेरिक साधन है, इस परम एक रूपता तक पहुँचने के लिए, क्योंकि शरीर के साथ काम करना सबसे आसान होता है. अगर आप अपने मन के साथ कुछ करने की कोशिश करते हैं, तो ये कई तरीके से चाले खेलेगा. कम से कम शरीर के साथ आप इतना तो जानते हैं कि ये ठीक कर रहा है ये ठीक नहीं कर रहा है ये सहयोग कर रहा है ये सहयोग नहीं कर रहा है जबकि अगर मन पर बहुत ज़्यादा दबाव डालते हैं तो ये आपके साथ हर तरह की चालेंज चलेगा ये आपको हर तरह की चीजों पर यकीन दिला देगा और अगले ही दिन आपको धोका दे देगा लेकिन शरीर वैसा नहीं होता आप इस पर यकीन कर सकते हैं अगर आप इसके साथ समझदारी से काम करते हैं तो योग आसन निश्चित रूप से परम एक रूपता की संभावना की और ले जाएंगे इस दौरान इन आसनों के अभ्यास से इस से पहले की परम जामिती के साथ ही अलाइन्मेंट पैदा हो एक भीतरी अलाइन्मेंट पैदा होता है जिस से स्वाभाविक रूप से अच्छी सेहत, प्रसन्नता और आनंद और सबसे बढ़कर संतुलन प्राप्त होगा संतुलन को मौडन सुसाइटीज ने अंदेखा किया है और उन्हें आज इसके लिए भारी कीमत चुकानी पड़ रही है आप चाहे जितने भी होश्यार हों, आप चाहे जितने भी काबिल हों, या पड़े लिखे या योग्य हों अगर आपके पास जरूरी संतुलन नहीं है, तो आप सफल नहीं होंगे, अपने जीवन में बहुत आगे तक नहीं जाएंगे तो सफलता चाहने वाले लोगों के लिए सबसे महत्वपून चीज, चाहे वो कॉर्पोरेट सेक्टर में काम कर रहे हूं, या वो राजनीती, सेना, या किसी भी क्षेत्र से जुड़े हूं, सबसे महत्वपून चीज है, संतुलन अगर आपके पास ऐसा संतुलन है, जो बहारी हालातों से नहीं बिगड़ता, सिर्फ तभी आप अपने भीतर की काबिलियत और बुद्धि मत्त का इस्तिमाल कर पाएंगे, वरना आपके ज्यादातर शांदार गुण, संतुलन की कमी की वज़े से बेकार हो जाएंगे, और हठियोग का मतलब है संतुलन